तब से ये प्रेस कॉन्फरेंस शुरू हुई है तब से आप धन्यवाद दिये जा रही हैं, इश्वर को धन्यवाद दे रही हैं, फैंस को दे रही हैं, हिमेश को दे रही हैं, तपन और बाकी टीम को दे रही हैं, लेकिन आप से बहुत लोग इंस्पायर भी हुए हैं, आप आपकी कहानी जानना चाहते हैं, तेरी मेरी कहानी गाना जरूर गारी है, लेकिन आपकी कहानी कि क्या आप बच्पन से आपने कभी सोचा था कि आप इतने बड़े प्लाटफॉर्म पर आएंगी, क्या आपने कभी कोई सास्त्री संगीत का कोई क्लासेज ली है, या फिर जब कि आपको इतना बड़ा प्लाटफार्म मिल जाएगा इस तरह से लोगों की फेवरेट बन जाएंगी मैं जब गाती थी तो तभी मुझे इस बात का इसा समीं था मगर मेरे आवाज के उपर मैंने हमेशा निर्भार किया कि मेरी जो आवाज है क्योंकि मैंने पहले तो लाता जी का आवाज से गाना सुरू किया तो उसके लिए मैंने वो जो सोड पिक्चर का गाना गाया तो मैंने वो जो गाना बच्पन से मैंने गाने की मुझे बहुत शॉक मतलब शॉक मिंच दिल से ऐसा नहीं गा दिया हो गया मतलब जो गाना नहीं होता तो एक अनका अनकम्पिटेविल बोलता है न जिसके फुल मतलब फुल्फिल नहीं हुआ या फिर कुछ अधूरा रहे गया मेरी जिन्दगी से, मेरी सूरों से, मेरी आवाज उसे, तो कहां क्यों हुआ ऐसा, क्यों हुआ, ऐसा सोचते थी जरूर, लेकिन मेरी जो आवाज है, जो गौड की तरह से मिले या भगवान, तो उनके उपर मैं हमेशा निर्भार या फिर डिबेंड करते थी, कि मैं करती हूँ भी आवी भी, कि उनके महरवानी से मैंने, जो भी कुछ हुआ, सब आपके सामने हूँ, और है, और आगी जाके भी मैं जरूर गाऊंगी, इनके साथ तो जो रिलीज वानास से, गाना, तो इ लेकिन ये बात है कि मैंने कभी ये आसा नहीं छोड़ा, उमीद नहीं छोड़ी, कि मेरी जिवन में कभी ये दिन नहीं आने वाली है, हाँ, ये जो स्टेज मुझे, ये जो स्टेप मिली है, हमेश जिसे, तो इसका साइद मुझे अंदजा नहीं था, या मैंने सोचा नहीं लेकिन स्टेज पे मैं पहले भी गाह चुकी हूँ और गाया भी हूँ और कुछ सालों के लिए गैप था गैप थी लेकिन इसका मतलब भी नहीं कि मैं गानों से अंजयाना थी एज़ शूर और अगर मैं सोचा कि मैं गान नहीं सकी तो इसका मतलब यह नहीं कि मैंने गाना सुनना छोड़ दू तो मैंने उन जैसे कि रफवी जी और मलता मंग इसका और मुकेश जी और सनुनिगाम और पर कुमार सानु जो जो बड़े-बड़े सिंगर है या फिर किशोर क। तो कैसर से जुम रिवाईश करकर करके मैं जिस जगा में मुझे जरूष्मज़ वो सुन की सिखि हूँ तो मुझे मुझे जैसे लाता जी का आउमज मै ने तभी कॉफी करते थी खरकर के मैंने गाया तो सभी गाय उप गाय कैसे तो मुझे यह उमिद्थी कि है भी कि मैं जरूर्द गा सकती हूँ और कुछ हो इमेजी है, इमेजी है, ओन या लेफ्ट राणुजी मेरा सवाल आपसे है राणुजी, आपके लेफ्ट में आपके लेफ्ट में, इधर राणुजी, इस तरीके से देखती हैं अप इस सारी जरूर्द को कितनी मुश्किल थी जरूर्द क्या चाहें की और जब लोगों के अपयार मिल रहे है, जंदा के पोरा जो, क्या फिल करते हैं उनके इस पैर के लिए कुमें अभारी हूँ उनके पस प्यार के लिए, जो मुझे इतना प्यार दिया उन लोगों ने, इतना मुझे चाहा इस बात गाने के लिए, इसके लिए मैं उनके पस, उनको तो हर वक्त में सुक्रियादा करती हूँ कि उनके लिए, और फिर हमारी जो हैमिस्ची है, इनका जो मुझे पर एहसान जरूर है, मतलब सूर, सूर के उपर उन्होंने, जो आवी तक बताया उनोंने, तो उन्होंने भी मेरे लिए, बहुत, मतलब मुझे इस तरह की मुझे इतना मदद मिली है, और प्यार भी, जरूर, प्यार अगर ना हो तो साइद मेरे दिल से इतना सारा गाना, साइद नहीं हूपता थ साइथ क्योंकि मुझे तो जीनों ने बनाया जी वो उसका प्यार है यानि God का है I mean Jesus का ये शुकी तभी तो में गा सकी और फिर आप लोग इतना प्यार भी उनके वजाए से मुझे मिली है तो मैं आपका भी आप सब का अभारी हूँ God के भी अभारी हूँ और ये जो अपना तपंडास तो हमारे लिए बहुत मयनद की है बहुत कि हमें उनका उनहोने तो मेंजी मुझे चोड़ा इनके वजाए से जो हमें हैं एल्व किया और अतन्रक हुई तो उनका भी बहुत शुक्र को जाए टो हमारी एक पुराना गाना 36.चेयना टाउन इनकी म्यू स्थमी तो हम सपोर्ट करेंगे, प्रमोट करेंगे, अच्छी जरह से, तो वी आर बैकिंगा, नॉट अप्रोब्लम, आपका, अफ़ोर्स मीडिया, वी नीडिया सपोर्ट इन इस, तो आप जितना प्लीज सपोर्ट कर सकते हैं, प्लीज सपोर्ट कीजिए, थैंक यू. तो अच्छी आर्ण, आपका, आपका, वी नीडिया, प्लीज सपोर्ट काराण, जैंक यू. यू. मेरी कैप पाली जौनी में एक सच ये था कि अब क्या बनु बाल उड़ गए थे तो ये था तो एक लगा ली उसके बाद आप लोगों हीट कर दिया पर गाने तो गाने का ब्यूजिक में तो मैं थाई उसके बाद पर ट्रांस्प्लांट ओ गया तो फिर सब बाला जाते हैं यह पर तो आजकल टेक्नोलोजी में सब कुछ हो जाता है तो आप लोगों की यह उ तो में एक्टर लगवी तो पड़ेगा कोशिश तो करनी पड़ेगी और मेरी जूरी बहुती अंकन्वेंशनल रही है मेरी जूरी कोई I was not I was a born musician or a producer or a singer and then ik reality shows में मैं जज करने लगा and aap logo को एक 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 आगई गई गाई बहुत सारे हिद हो गई स अब एक कही नहीं मुझे लगा कि I will be able to deliver as an actor और उसकी कोशिश मैंने शुरू की बट अभी तो यह मेरी दस्वी फिल्म है तो फॉर्स फिल्म से एक वर्डिक्ट आजाता है कि भाई यह करना चाहे कुछ फिल्मे चली कुछ नहीं चली लेकिन हर फिल्म में एक लेवल का मैं थोड़ा सा इंपरूव करता गया लेकिन में जहां पर बहुत बड़ा हाथ सुनिय का है उसमें क्यूंकि उसमें इसमें जहां कि first you'll have to get into fitness, get into workshops, get into the right zone where you can prove yourself as an actor. And sometimes that's why, when Expose film has done a good business, and we have done a sequel, after that, you started it, which has done a moderate business. So I sometimes got good reviews from some people, sometimes not. So I've never thought about it, because I'm just starting the world of that actor. But at Happy Heart here, at 3 o'clock, when you watch the film, I think that we've been working, and you'll get a very improved actor. This is what I've tried. So in that transformation, Sonia has done the screenplay also for the film. And my dad has also done a great job. In every thing. Because in my home, there's no one who says just positive things. They tell me, why do you want to be an actor? So if you want to be an actor, then you have to do a great job, and then compete with the best. And I have tried to do that in Happy Heart here. Success, non-success, I don't know, but we've made a very good product. At 3 o'clock, I'm proud of the product, in terms of the aesthetics, the sensibilities of the film. And trust me, I think that nepotism… Yeah, this is a point of view. It's like, I'm seeing 6 from here, you're seeing 9 from here. You're seeing both of them. You're seeing both of them. So what is nepotism? If there is a superstar or a family that has been so hard, Now, if a child wants to come to this film line, then it doesn't need to be an issue. Because he's trying to do it in that line. And that's what comes from the expectations. Look, if I have performed good in Happy Heart here, If you've performed good in Happy Heart here, just good, Then you'll give him a blockbuster. Why? Because your expectations are low. But if you perform a very big family with a superstar actor, And he performs better for me than 10 times, But he doesn't perform on that level, Like his father performs. Or his dad performs. Or his family performs. Then you'll give him the same thing in comparison, Or his expectations will not give him the same value. So the children of nepotism, They fight a lot of expectations. But the first platform, definitely, They get very quickly, Which they need to work a lot. But on the other hand, Those who come from a non-film family, To become successful, I personally, I really think that, With them, Where there is a lot of effort, There is another thing, Expectations are very low. And because of those expectations, With low expectations, There is a chance to get success with them, And both of them are doing so well. Superstars, There are also superstars, And talent from outside, There are also superstars, So that is the beauty of our industry. And you guys, Finally, Audience, Like the people know everyone, Public knows everyone, Eventually, Audience's decision is right. So that is, I have seen, Debate on nepotism, Issue on, Talk about, But the audience, Is the correct selection, Is the correct selection, When, Ranbir Kapoor, Is the right thing, Is the right thing, Is the right thing, But, Definitely, He's, He's got a break, Because he's, He's, He's from such a, Such a, Such a big family, But that doesn't mean, He's less talented, He's a superstar. And, Jho, Neye tariqe se aate hai, Ho bhi humne dekha hai, Ki kitne badi stars bante hai, So I think it, It just co-exists. That is it. You know, Aapko sab loog jante hai, Aapka ka kaam, Bada kaam hai, Aapka remis hai, Aapne, Aapne, Lekin kush sharaarti tata, Jeb aapko troll kare hai, Thes mein, Shoshal media mein padha tha, He cahe hte ki, Ranu Mandar to launch ho hori hai hai, Lekin, Unki, Wajah se, Jho fein or hai hai, Ho aapko bhi relaunch kare hai. Us mein kyu nahi, Mujhe ko issue hi nahi hai na, Agar kisi ko kuch bhi lagta hai, Toh mujhe toh har stage pe aapne aapko proof karna hai hai na, Aaj itne saaloh se, Itne hit gaani dene ke baad, Mujhe ek tune, Or aasi banani hai padeegi, Jho un tune se uper hai, Or wo, I mean, Uh, Maanai kitne hundreds of songs, Jho bhi hit huye hai, By the grace of God, Uske uper jana bhoort difficult hai, As a tune, Toh mein sirf yeh dhekta hou, Ke bhi, Is, I just pray to God, Ke woh bless, Mujhe woh tune kare hai, Because woh mucse bantti nahi hai, Woh uper wale ka ashwurwaad hai, Mere dad, Jho usmei correction kar diete hai.